नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से YouTube channel infotech farming leader में। किसान साथियों, आज दिनांक हो चुकी 27 अक्टूबर 2023, दिन हो चुका है शुक्रवार, फ्राइडे का समय हुआ है अभी ग्यारह बजकर उनतीस मिनट। वीडियो आपको देखने को मिलेगा पौने बारह बजे के बाद में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की दो सबसे बड़ी मंडी, इंदौर की चौइत्रा मंडी और शाजापुर मंडी। दोनों मंडियों में आलू, प्याज, लहसुन तीनों जिनसों की कितनी आमदनी देखने को मिली है और क्या रेट निकल कर आया है दोनों मंडियों में आलू, प्याज, लहसुन तीनों जिनसों के भाव का, आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से ए टू जेड संपूर्ण सटीक विश्वसनीय जानकारी दोनों मंडियों की और बांग्लादेश इंपोर्ट एक्सपोर्ट की भी जानकारी। ठीक है, उसी के साथ हम बात करेंगे अफगानिस्तान का प्याज अभी कहां कहां पर आ रहा है, प्याज का रेट आज डाउन है या ऊपर है ये भी जान लीजिए। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इंदौर की चौइत्रा मंडी की। इंदौर की चौइत्रा मंडी में किसान साथियों लहसुन की आमदनी है सात से आठ हज़ार पैकेट। भाव की अगर बात करें लहसुन के तो ऊपर में हाईएस्ट लहसुन बिकी पंद्रह हज़ार प्रति क्विंटल। आलू की अगर बात करें किसान साथियों तो आमदनी की जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। भाव की अगर बात करें तो आठ सौ रुपये से लगा के बारह सौ रुपये, वो भी ज्योति। बात कर लेते हैं किसान साथियों प्याज के भाव की। तो प्याज किसान साथियों सबसे पहले आमदनी की बात करें तो पैंतीस से चालीस हज़ार कट्टे की आमदनी है और भाव की अगर बात करें तो हमारा जो खादू और चोपड़ा प्याज है ये इंदौर की चौइत्रा मंडी में जा रहा है किसान साथियों पंद्रह सौ रुपये से लगा के तीन हज़ार रुपये। हमारी जो गोल्टी है तीन हज़ार से लगा के पैंतीस सौ रुपये, गोल्टा प्याज पैंतीस सौ से चार हज़ार रुपये, एवरेज प्याज चार हज़ार से पैंतालीस सौ रुपये, एक्स्ट्रा सुपर प्याज पैंतालीस सौ रुपये से लगा के पाँच हज़ार रुपये, एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज किसान साथियों पाँच हज़ार प्रति क्विंटल से लगा के पचपन सौ प्रति क्विंटल तक देखने को मिला है। अब आती है बात कि पचपन सौ से ऊपर इंदौर की चौइत्रा मंडी में कोई सा रेट है क्या आज? तो बिल्कुल है, पचपन सौ से लगा के उनसाठ सौ रुपये प्रति क्विंटल तक का भी रेट है, लेकिन सिर्फ एक या दो लाट बिके हैं पचपन सौ से ऊपर पूरी मंडी में मिला के तीन सौ साढ़े तीन सौ फड़े पूरी मंडी में मिला के पचपन सौ से ऊपर एक या दो लोड बिके हैं। उनसाठ सौ रुपये का एक लोड बिका है, पक्का है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। रही बात ज़्यादातर प्याज किस रेट में जा रहा है, तो ज़्यादातर प्याज का जो रेट है वो पैंतालीस सौ रुपये से लगा के बावन सौ रुपये का रेट है। ठीक है, आ जाते हैं सीधे हमारी शाजापुर मंडी में, लोकल मंडी में। हमारी शाजापुर मंडी की बात करें तो आमदनी की अगर मैं बात करूं तो बाईस हज़ार कट्टे की आज आमदनी देखने को मिली है प्याज की। आलू की आमदनी जीरो पैकेट, लहसुन की आमदनी है पाँच सौ पैकेट। लहसुन के अगर भाव की बात करें तो ऊपर में हाईएस्ट रेट चौदह हज़ार रुपये तक देखने को मिला है लहसुन का। प्याज की अगर बात करें तो खादू हमारा जा रहा है पंद्रह सौ रुपये से लगा के अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ, तीन हज़ार रुपये तक। बात करें किसान साथियों गोल्टी तीन हज़ार से लगा के पैंतीस सौ रुपये, गोल्टा प्याज पैंतीस सौ रुपये से लगा के चार हज़ार रुपये, एवरेज प्याज चार हज़ार से पैंतालीस सौ रुपये, एक्स्ट्रा सुपर प्याज पैंतालीस सौ रुपये से लगा के पाँच हज़ार रुपये।
एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है किसान साथियों हमारी शाजापुर मंडी में पाँच हज़ार से लगा के साढ़े तिरपन सौ रुपये तक देखने को मिला है। इक्का दुक्का लाट किसान साथियों साढ़े तिरपन सौ रुपये से लगा के पचपन सौ रुपये तक भी देखने को मिला है, लेकिन वो ज़्यादा लॉट नहीं है, एक दो लॉट बिके हैं। अब आती है बात किसान साथियों कि पाँच हज़ार से ऊपर में कितने लॉट बिके हैं, तो पाँच हज़ार से लगा के तिरपन, साढ़े तिरपन, चौपन, पचपन सौ रुपये तक कम से कम पूरी मंडी में मिला के पच्चीस लॉट बिके हैं, ठीक है। अब आती है बात एवरेज प्याज की, तो एवरेज भाव क्या है प्याज का, तो चार हज़ार से पैंतालीस सौ रुपये का एवरेज भाव है। ज़्यादातर लाट जो हैं वो बिक रहे हैं पैंतीस सौ रुपये से लगा के पाँच हज़ार रुपये के बीच में, ठीक है। ये थी किसान साथियों दोनों मंडियों की आलू, प्याज, लहसुन तीनों मंडी तीनों जिनसों की जानकारी, काय की भाव की। अब आते हैं किसान साथियों हम कि कहाँ पर अभी प्याज बांग्ला अफगानिस्तान का आ रहा है। तो अफगानिस्तान का प्याज जयपुर में भी देखने को मिला है, पंजाब में भी देखने को मिला है, ठीक है, और उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिला है। कहाँ का? अफगानिस्तान का प्याज। और रही बात बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश तो हमारा प्याज जा ही रहा है। हमारा प्याज बांग्लादेश जा रहा है, दुबई जा रहा है, कोलंबो जा रहा है, श्रीलंका जा रहा है, साउथ अमीरात के जितने भी जो देश हैं हमारा प्याज सभी जगह जा रहा है किसान साथियों, इसलिए घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन हाँ, एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, नए प्याज का आगमन हो चुका है, तो जितनी जल्दी हो सके अपना प्याज अब निकालें, ज़्यादा देर ना करें। ज़्यादा ज़्यादा ऊपर छः हज़ार रुपये तक जाएगा, इससे ऊपर मुझे नहीं लग रहा कि प्याज जाएगा, ठीक है, हाईएस्ट रेट। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा प्याज बीज कण का एक छोटा सा एडवर्टाइजमेंट है उसके बारे में। महाराष्ट्र की एक कंपनी है जिसके ओनर है गणेश जी राजपूत, उनके मोबाइल नंबर है double nine seven zero double seven five nine five eight, ठीक है। इस नंबर पर कॉल कीजिए प्याज बीज कण के लिए। बहुत ही शानदार क्वालिटी का प्याज बीज कण तैयार करवाते हैं ये, उनकी खुद की कंपनी है, खुद का प्रोडक्शन है, खुद के खेत हैं, ठीक है, फार्मर भी हैं और किसान भी हैं और आ, मतलब व्यापारी भी हैं, ठीक है। प्याज इनके पास अगर क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो एलोरा है, प्रशांत है, प्राची गुलाबी गोल्ड है और अंबर फोर जी है और अंबर गजब है। तो आप जो भी किसान भाई मंगवाना चाहें मंगवा सकता है इनसे। तो इनको अगर आपको कॉल करना है तो कॉल नंबर मैंने दे रखे हैं, निन्यानवे सत्तर सतहत्तर उनसाठ अट्ठावन, ये इनके मोबाइल नंबर है। इंग्लिश में बोल देता हूँ, double nine seven zero double seven five nine five eight. जिस भी किसान भाई को उच्चतम क्वालिटी का प्याज बीज कण अगर लेना है तो इनसे आप संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। गणेश जी राजपूत महाराष्ट्र के रहने वाले हैं, महाराष्ट्र के किसान हैं और महाराष्ट्र में ही अपना व्यापार करते हैं। महाराष्ट्र में बहुत सारे ज़िलों में इनका माल जो है जाता है किसान साथियों, आप भी मौका दीजिए। पिछले साल भी इनका माल जो है शाहजहाँपुर में लोकल में हमारे बहुत चला है। देखिए, मुझे मेरा जो चैनल है, मेरा जो वीडियो है वो पूरे मध्य प्रदेश में भी देखा जाता है और बांग्लादेश भी देखता है, श्रीलंका भी देखता है और नेपाल भी देखता है। तो कहीं ना कहीं पूरा लगभग लगभग आधी दुनिया देखती है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हज़ारों की संख्या में देखते हैं, बहुत कम मात्रा में देखते हैं। तो किसान साथियों, आप सबका प्यार है ये तो, और इस वीडियो का लाइक टारगेट है एक हज़ार। अब हम बात कर लेते हैं बांग्लादेश इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिपोर्ट की। किसान साथियों, खोजादंगा बॉर्डर की अगर बात करें हम कल की, आज तो देखिए आज फ्राइडे है, आज इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं होगा। तो खोजादंगा अगर बॉर्डर की हम बात करें 26 अक्टूबर 2023 की किसान साथी, खोजादंगा बॉर्डर से एक्सपोर्ट बाईस गाड़ियों का हुआ और बैलेंस में मात्र जीरो गाड़ियाँ, मतलब कुछ भी नहीं है। खोजादंगा बॉर्डर की अगर बात करें तो इंदौर में, इंदौर का जो प्याज है पिचहत्तर टका तक देखने को मिला है। साउथ का जो प्याज है वो अस्सी से बयासी टका, अहमदनगर का अस्सी टका और नासिक का जो प्याज है वो भी अस्सी से बयासी टका तक देखने को मिला है। बहुत ज़्यादा उछाल देखने को मिला है। अब आती बात किसान साथियों मेहंदीपुर बॉर्डर की, तो मेहंदीपुर बॉर्डर से एक्सपोर्ट बयालीस गाड़ियों का हुआ है, बैलेंस सत्रह गाड़ियों का रहा है। राजस्थान का यहाँ पर प्याज हो जो है गोल्टा गोल्टी अठहत्तर टका तक देखने को मिला है। साउथ का जो है वो अस्सी से बयासी टका, इंदौर का ओनियन है पिचहत्तर टका और नासिक का ओनियन है अस्सी से बयासी टका। यानी कि मध्य प्रदेश का जो गोल्टा गोल्टी सबसे हल्की हल्का है और उसी कारण से थोड़ा सा कम रेट मिलता है इसको। देख देख लीजिए आपके सामने पूरी जो है रिपोर्ट है वो। हिली बॉर्डर की अगर बात करें तो एक्सपोर्ट उन्नीस गाड़ियों का हुआ है, बैलेंस में जीरो गाड़ियाँ। हिली बॉर्डर से आ, किसान साथियों हमेशा ही कम मात्रा में प्याज का जो है एक्सपोर्ट होता है। यहाँ नासिक का जो गोल्टा गोल्टी अस्सी से बयासी टका तक देखने को मिला हिली बॉर्डर से। इंदौर का जो गोल्टा गोल्टी वो पिचहत्तर टका तक देखने को मिला है और साउथ का जो गोल्टा गोल्टी अस्सी से बयासी टका, राजस्थान का जो गोल्टा गोल्टी किसान साथियों अस्सी टका तक हमें देखने को मिला है। तो ये थी किसान साथियों जानकारी बांग्लादेश इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिपोर्ट की। अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो और वाकई में अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी करें, कमेंट भी करें, छोटा सा कमेंट करें, जिस धर्म से आते हैं उस धर्म में आप कमेंट करें। और अगर आप कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे और व्यू ज़्यादा आएंगे तो हंड्रेड परसेंट मैं मंडी से वीडियो बनाना चालू कर दूंगा। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्याज का, मैं सोच रहा हूँ कि सोयाबीन के भी आपको आपके लिए वीडियो लेके आऊँ, प्याज के लेके आऊँ, लहसुन, आलू और वेजिटेबल के भी वीडियो आपके लिए चालू करूँ मैं, ठीक है। तो किसान साथियों आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट करें, एक छोटा सा कमेंट करें, जिस धर्म में आप थे उस धर्म में कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा वीडियो को शेयर करें लोगों तक, ठीक है। आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।